हेलो दोस्तों, BAMS Notes-Simplified में आप सभी का एक और बार स्वागत है। तो आज का हमारा टॉपिक है दीर्घजीवितीय अध्याय, जो कि Charak Sutrasthan का पहला अध्याय है। तो इसका नाम है दीर्घजीवितीय अध्याय। तो इसके पहले के कुछ वीडियोस में हमने पूरी सीरीज़ में हमने देखा है पंचकर्म के बारे में। तो पूर्वकर्म और पंचकर्म दोनों ही उन वीडियोस में इंक्लूड हुए हैं। तो सेपरेट वीडियोस हैं इन सब टॉपिक्स के लिए, स्नेहन, स्वेदन, वमन, विरेचन, निरूह बस्ती और अनुवासन बस्ती। बस पंचकर्म में से एक नस्य एक रह गया है, वो भी मैं जल्दी ही बनाऊंगी। Charak Sutrasthan के लिए काफ़ी रिक्वेस्ट आ रहे थे, इसलिए मैंने Charak Sutrasthan फ़िलहाल शुरू कर दिया है। तो आपको चाहिए तो पंचकर्म के ऊपर जो सारे वीडियोस हैं आप उन्हें चेक कर सकते हैं। और अब इस वीडियो में हम देखेंगे Charak Sutrasthan का अध्याय पहला जो है दीर्घजीवितीय के बारे में। तो आइए आज का वीडियो देखते हैं। तो अगर आपको ये notes पसंद आ रहे हैं तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और अगर आपको कस्टमाइज notes चाहिए किसी टॉपिक पे तो उसके लिए आप मुझे कमेंट सेक्शन में कमेंट डाल सकते हैं, या फिर मेरे ईमेल आईडी पे आप मुझे ईमेल लिखकर बता सकते हैं कि आपको किस टॉपिक पे कस्टमाइज notes चाहिए। मैं कोशिश करूँगी कि जल्द से जल्द उन टॉपिक पे कस्टमाइज notes बनाकर आपको दे दूँ। तो चलिए देखते हैं आज के इस वीडियो में क्या है। तो दोस्तों, दीर्घजीवितीय अध्याय जो है वो Charak Sutrasthan का पहला अध्याय है और सूत्रस्थान जो है वो Charak samhita का प्रथम विभाग है। तो जैसा कि आप शायद जानते होंगे कि सूत्रस्थान को जो है वो सात चतुष्कों में बांटा गया है, डिवाइड किया गया है। तो चतुष्क यानी जिसे हम टेट्राड भी कह सकते हैं, यानी कि चार चार अध्यायों का एक एक ग्रुप बनाया गया है। तो सबसे पहला जो ग्रुप है पहले चार अध्यायों का, उसे भेषज चतुष्क या फिर औषध चतुष्क कहते हैं। तो उसी भेषज चतुष्क का ये पहला अध्याय है, दीर्घजीवितीय अध्याय। तो इसके बाद के तीन अध्याय जो है वो भी इसी चतुष्क में आएंगे और फिर पांचवें से लेके आगे के चार जो है वो स्वस्थ चतुष्क, उसके बाद निर्देश, कल्पना वगैरह अलग अलग चतुष्कों में आते हैं। और लास्ट के जो दो अध्याय हैं ट्वेंटी नाइन और थर्टी, वो संग्रह द्रव्य में आते हैं। तो इस तरह से सूत्रस्थान का विभाजन किया गया है अलग अलग चतुष्कों में। तो सबसे पहला जो है भेषज चतुष्क, उसका पहला अध्याय जो है वो है दीर्घजीवितीय अध्याय। तो अब सूत्र स्थान में सूत्र का मतलब क्या है, इसके ऊपर कई बार एमसीक्यूज आ जाते हैं। तो सूत्र का मतलब है कि जो थोड़े शब्दों में या थोड़े से अक्षरों में ही बहुत सारी बातें बता दे या बहुत सारे अर्थों को बता दे, उसे सूत्र कहते हैं। यानी कि आप इंग्लिश में कहें तो एक फार्मूला समझ लीजिए कि जो एक छोटी सी आ, आ, मतलब फार्मूला जो होता है वो छोटा होता है, तो उसी तरह जो सूत्र जो है वो एक छोटी सी पंक्ति में ही कई सारा अर्थ, कई सारी बातें बता देता है।
तो दोस्तों सूत्रस्थान में यही है, सूत्रस्थान में जो आयुर्वेद के सारे ही विषय हैं वो संक्षिप्त में, शॉर्ट में बताए हुए हैं। तो ये ही इम्पोर्टेंस है सूत्रस्थान का कि इसमें सब कुछ ही दिया हुआ है, लेकिन शॉर्ट में दिया हुआ है, लेकिन पूरी संहिता इसमें कवर हुई हुई है। तो अब इससे पहले कि हम आगे बढ़े, हमें थोड़ा सा आयुर्वेदावतरण के बारे में भी देख लेना चाहिए। तो आयुर्वेदावतरण यानी कि आयुर्वेद का अवतरण, यानी आयुर्वेद की शुरुआत कहाँ से हुई और किस तरह से ये संहिता लिखी गई जो अभी आप पढ़ रहे हैं। तो आयुर्वेद का जो ज्ञान है वो सबसे पहले ब्रह्मा जी को प्राप्त हुआ था। ब्रह्मा जी से वो मिला दक्ष प्रजापति को, फिर उन्होंने दिया अश्विनी कुमारों को, जो दो हैं, दो भाई थे अश्विनी कुमार, उनको दिया, उनसे प्राप्त हुआ इंद्र को, और फिर इंद्र से मिला ये भारद्वाज ऋषि को। तो ये स्टोरी भी आपको पता होगी कि पहले जैसे हम जानते हैं कि पहले के युगों में रोग नहीं होते थे, बीमारियां नहीं होती थी, तो इसलिए औषधियों की और इन सब की ज़रूरत ही नहीं पड़ती थी। और अलग-अलग युगों में आयु भी अलग-अलग बताई गई है। जैसे कि हम जानते हैं जो सबसे पहला जो है सतयुग, तो सतयुग में जो है 400 साल होता था। उसके बाद जो है त्रेता युग, त्रेता युग में 300 साल आयु हो गई, फिर द्वापर युग में 200 साल हुई और फिर कलयुग में 100 साल। तो जैसे जैसे आयु भी कम होती गई, इसका मतलब कि रोगों का प्रादुर्भाव बढ़ता गया और उसकी वजह से आयु घटने लगी। तो जिसकी वजह से अब ऋषि जो है आचार्य वो काफ़ी मतलब चिंता में पड़ गए थे कि किस तरह से अभी इन रोगों को दूर किया जाए, इनको कैसे रोका जाए, या अगर हो गए हैं तो उनको ठीक कैसे किया जाए। तो अब इंद्र के पास आके जो आयुर्वेद का ज्ञान है वो रुक गया था। तो सब ऋषि मुनि जो है, कई सारे ऋषि मुनि, करीब करीब 50 के ऊपर ऋषि मुनि जो है वो हिमालय के समीप में एक जगह में एकत्र हुए और उनके बीच में डिस्कशन हुआ था, जिसे हम संभाषा परिषद कहते हैं। तो उनके बीच में ये डिस्कशन हुआ था कि आ, कैसे इसका ज्ञान प्राप्त किया जाए। तो फिर उन लोगों में डिसाइड हुआ कि भारद्वाज ऋषि जो है वो जाएंगे इंद्र के पास और आयुर्वेद का जो ज्ञान है वो इंद्र से लेके आएंगे और उस हिसाब से जो है आ, मतलब आयुर्वेद के थ्रू जो लोगों के कष्ट जो है वो दूर किए जाएंगे। फिर भारद्वाज ऋषि से जो आयुर्वेद का ज्ञान है वो मिला आत्रेय को, और मतलब पुनर्वसु आत्रेय को, और उनके जो छह शिष्य हैं उनमें जो है सबसे प्रमुख अग्निवेश। तो ये जो Charak samhita आप पढ़ रहे हैं ये एक्चुअली अग्निवेश तंत्र है, जो बाद में Charak samhita बन गई थी। उसको चरक ने प्रतिसंस्करण किया था, उसके ऊपर उसमें कुछ सुधार किए थे, कुछ चेंजेस किए थे, कुछ एडिशंस किए थे। तो उसके बाद जो वो बन गई है वो है Charak samhita जो अभी आप पढ़ रहे हैं। तो ये आत्रेय के छह शिष्य कौन हैं ये सब आ, हम जानेंगे आगे जाके, लेकिन सबसे पहला जो प्रमुख नाम आता है वो अग्निवेश का है। तो ये थोड़ा सा एक ब्रीफ ये था आयुर्वेदावतरण के बारे में। इसके ऊपर एमसीक्यू, एसएक्यू भी कई बार आ जाता है, 4 मार्क्स के लिए, 5 मार्क्स के लिए आ जाता है कि किससे किसको ज्ञान प्राप्त हुआ था ये। तो थोड़ा इसे आप ध्यान से थोड़ा देख लीजिए।
अब इसके बाद सबसे इम्पोर्टेंट जो है वो देखते हैं कि आरोग्य। तो आरोग्य की डेफिनेशन क्या है, परिभाषा क्या है? धर्मार्थ काम मोक्षाणाम आरोग्यम मूलमुत्तमम। तो अब ये जो मैंने एक छोटा सा यहाँ पे लिख दिया है, देखिए इसकी वजह से क्या होता है ना, अगर आप ये छोटा छोटा पार्ट भी अगर श्लोक का आप लर्न कर लेते हैं और लिख देते हैं तो इससे एक बहुत ही अच्छा इंप्रेशन आपका पड़ता है जो एग्जामिनर होता है उसके ऊपर। तो अगर आप बड़ा श्लोक है और बहुत बड़ा श्लोक आप पूरा का पूरा लर्न ना भी कर पाएँ तो भी उसका जो इम्पोर्टेंट मेन पार्ट होता है कम से कम वो लर्न करके अगर आप लिख दें तो आपका स्कोरिंग के चांसेस जो है वो ज़्यादा हो जाते हैं। जैसे मैं हमेशा ही कहती हूँ कि साइंस में जिस तरह से डायग्राम लिखने से मार्क्स ज़्यादा आपको मिलते हैं, डायग्राम बनाने से ज़्यादा मार्क्स मिलते हैं, बस उसी तरह आयुर्वेद में है कि अगर आप श्लोक लिखें तो उस श्लोक की वजह से आपको श्योर स्कोर करने के चांसेस जो है आपके ज़्यादा हो जाते हैं। आपका एक इंप्रेशन भी अच्छा पड़ता है और आपको पूरा श्लोक याद करने की भी ज़रूरत नहीं है। अगर बहुत बड़ा श्लोक है तो उसका एक छोटा सा पार्ट लिख कर आप छोड़ सकते हैं जो कि इम्पोर्टेंट पार्ट है। तो ऐसा उसमें से एक पद्य जो है वो आपको ढूंढना होगा। मैं तो कोशिश करती ही हूँ कि अपने notes में मैं इम्पोर्टेंट श्लोक जो है वो इंक्लूड कर दूँ। तो बड़े श्लोक भी हैं जो वो भी मैंने इस तरह से जो छोटा पार्ट उसका लर्न करने से भी चल जाएगा, इस तरह से भी मैंने इंक्लूड किए हुए हैं। तो आप थोड़ा ट्राई कीजिए कि मैक्सिमम आप श्लोक इसमें लिख पाएँ। तो अब जो आरोग्य है, मैं, मैंने यहाँ पे लिखा हुआ है, देखिए धर्मार्थ काम मोक्षाणाम आरोग्यम मूलम उत्तमम। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब यह है कि धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष जो चार पुरुषार्थ हैं, इनकी जो प्राप्ति है वो आरोग्य से ही होती है। यानी हमको धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष ये पुरुषार्थ अगर हमें प्राप्त करने हैं तो वो अगर हम आ, आ, हम अगर रोगी है तो हम नहीं कर सकते हैं। हमारा आरोग्य अगर अच्छा है तभी हम इसकी प्राप्ति कर सकते हैं। अब इसके बाद हम देखते हैं कि त्रिसूत्र या फिर त्रिस्कंध या फिर त्रिस्तंभ क्या है आयुर्वेद के। तो देखिए यहाँ पर भी एक काफ़ी इंपॉर्टेंट श्लोक है, हेतु लिंग औषध ज्ञानम स्वस्थातुर परायणम त्रिसूत्रम शाश्वतम पुण्यम बुबुधेयम पितामह। तो ये एक एमसीक्यू है, इसमें आता है कई बार, हमारे exam में भी आया था। हेतु लिंग औषध ज्ञानम, ये ब्लैंक दे दिया था और आगे का पूरा श्लोक दे दिया था, तो वो ब्लैंक फिलअप करना था। तो इस तरह से श्लोकों में भी एमसीक्यूज आ जाते हैं। तो अब देखिए त्रिसूत्र यानी कि त्रि स्तंभ, जो तीन पिलर्स हैं आयुर्वेद के, वो क्या है? हेतु, लिंग और औषध का ज्ञान। तो हेतु है, हेतु यानी क्या है? कॉजेस यानी कारण, जो कि स्वस्थ होने का जो कारण है वो भी और अस्वस्थ होने का जो कारण है वो भी, दोनों के ही कारण क्या है वो हमें देखना होता है। लिंग, लिंग है सिम्टम्स, तो लिंग जो है वो जिसे हम लक्षण भी कहते हैं, तो वो स्वस्थ होने के भी क्या लक्षण है और अस्वस्थ जब हम होते हैं तो उसके भी क्या लक्षण है, इन दोनों के ही लक्षण देखने होते हैं।
और औषध ज्ञान, औषध ज्ञान क्या है, यानी कि जिस तरह से मेडिसिन दिया जाता है या रेमेडीज़ बताए जाते हैं, तो औषध द्रव्य किस तरह से प्रयोग होगा, कौन सा औषध द्रव्य किस व्याधि में प्रयोग होगा, तो स्वास्थ्य रक्षण करने वाले औषध कौन से हैं और अगर रोग हो गया है तो उसको दूर करने वाले औषध कौन से हैं, ये दोनों ही अलग हैं, तो इन दोनों का ही जो ज्ञान है, तो ये तीनों जो है हेतु, लिंग और औषध का ज्ञान, यानी कि कॉजेज, सिम्टम्स और मेडिसिन या फिर ट्रीटमेंट, तो ये जो तीनों हैं ये तीन पिलर्स हैं, त्रिस्तंभ है, त्रिसूत्र है, त्रिस्कंध है आयुर्वेद के। तो आपको टू मार्क्स के लिए, फोर मार्क्स के लिए, फाइव मार्क्स के लिए भी ये क्वेश्चन आ जाता है और अलग-अलग वर्ड्स पूछ लिए जाते हैं, कभी त्रिसूत्र पूछ लिया जाता है, कभी त्रिस्कंध, कभी त्रिस्तंभ। तो आपको याद रखना है कि ये तीनों चीज़ें एक ही हैं और ये क्वेश्चन अगर पूछा आपको तो ये लिखना है। अब इसके बाद हम देखते हैं षट पदार्थ क्या है। तो छह पदार्थ, षट पदार्थ जो है, यहाँ पर भी एक श्लोक है, देखिए, सामान्यम च विशेषम च गुणान द्रव्याणि कर्म च समवायम च तज्ञात्वा तंत्रोक्तम विधिमास्थितः। अब पदार्थ विज्ञान हम लोग सभी पढ़कर आए हैं फर्स्ट ईयर में, उसमें जो है वैशेषिक दर्शन के हिसाब से जो सीक्वेंस बताया है षट पदार्थ का, वो है द्रव्य, गुण, कर्म, सामान्य, विशेष और समवाय। लेकिन चरक ने जो सीक्वेंस बताया है वो है सामान्य, विशेष, गुण, द्रव्य, कर्म, समवाय। तो आपको यही सीक्वेंस लिखना है, आपको वैशेषिक वाला सीक्वेंस नहीं लिखना है। अगर षट पदार्थ आपको पूछा जाता है, दो मार्क्स के लिए पूछ लेते हैं, एमसीक्यू भी पूछ लेते हैं कि सीक्वेंस क्या है, या फिर ये श्लोक दे देते हैं कि सामान्य विशेषम डैश द्रव्याणि कर्म, तो आपको गुणान वहाँ पे लिखना है। तो इस तरह से एमसीक्यूज इसके ऊपर पूछ पूछ लिए जाते हैं। तो ये श्लोक एक इम्पॉर्टेंट श्लोक आपको लर्न करना होगा और सीक्वेंस यही आपको लिखना है, सामान्य विशेष गुण द्रव्य कर्म समवाय। तो इसके बाद के स्लाइड में देखते हैं क्या है। तो अब पहले हमने देखा था कि भारद्वाज ऋषि से जो है वो आयुर्वेद का ज्ञान आत्रेय पुनर्वसु को प्राप्त हुआ था और उन्होंने अपने छह शिष्यों में ये ज्ञान बांटा था। तो आत्रेय के जो छह शिष्य है वो कौन से हैं, ये देख लेते हैं। तो इसमें जो श्लोक है वो है अग्निवेशश्च भेलश्च जतुकर्णः पराशरः हारितः क्षारपाणिश्च जुगृहस्तन मुनेर्वचः। तो अब दोस्तों श्लोक लिखने से एक ये फ़ायदा भी आपको होता है कि अगर आप श्लोक लर्न कर लेते हो तो आपको अलग से कोई लिस्ट अगर है उसमें, जैसे इसमें जो छः शिष्यों के नाम दिए हुए हैं ये आपको अलग से याद नहीं करने पड़ते हैं, आप वो श्लोक लर्न कर लेते हो तो वो लिस्ट अपने आप ही आपको याद हो जाती है। तो ये एक फ़ायदा होता है। और साथ ही एमसीक्यूज़ के लिए तो ये है ही हेल्पफुल। अब जैसे इसमें भी कई सारे ब्लैंक्स हैं जो डाल सकते हैं, भेलश्च, भेल के लिए एक ब्लैंक आ सकता है, जतुकर्ण के लिए आ सकता है, कुछ भी आ सकता है। छः शिष्य है या सात है या पाँच है, ये भी एक एमसीक्यू हो जाता है। तो छः शिष्य कौन से हैं आत्रेय के? अग्निवेश, भेल, जतुकर्ण, पराशर, हारित और क्षारपाणी। तो इसमें देखिए सबसे पहले मैंने कहा था अग्निवेश का नाम सबसे पहले आता है और क्योंकि वो सबसे प्रथम तंत्रकर्ता बने हैं, सबसे पहला अग्निवेश तंत्र उन्होंने लिखा था। उसके बाद चरक ने उसमें संस्करण करके वो अब Charak samhita के नाम से प्रसिद्ध है, जो अभी आप पढ़ रहे हैं। तो अग्निवेश वगैरह ये जो छह शिष्य थे, इनमें जो है ज्ञान की देवता जो है, आठ ज्ञान की देवता उन्होंने प्रवेश किया था। तो ये कौन सी है आठ ज्ञान की देवता? बुद्धि, सिद्धि, स्मृति, मेधा, धृति, कीर्ति, क्षमा और दया। तो ये जो आठ ज्ञान की देवता हैं, इन्होंने अग्निवेश आदि इन सभी शिष्यों में इन्होंने प्रवेश किया था और फिर उन्होंने अपने अपने जो है ग्रंथ लिखे, अपनी अपनी संहिताएं लिखी। तो याद रखिए, अग्निवेश जो है वो सबसे प्रथम तंत्र करता है, जिनकी संहिता अभी आप Charak samhita के नाम से पढ़ रहे हैं, जो कि चरक द्वारा संस्कृत है। अब दोस्तों मोस्ट इम्पॉर्टेंट पार्ट आता है ayurveda की परिभाषा। ये एक ऐसा प्रश्न है, ये किसी ना किसी रूप में एमसीक्यू में या टू मार्क्स के लिए या किसी भी तरह से ये हर exam में यूजुअली पूछा ही जाता है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट श्लोक है और ये आप, ये तो आपको लर्न होना ही चाहिए, इसके लिए कोई ये नहीं है, वो एक्सेप्शन नहीं है, ये आपको लर्न करना ही है। तो जो श्लोक है देखिए, हिताहितम सुखम दुखम आयुस्तस्य हिताहितम मानम च तच्च यत्रोक्तम ayurveda स उच्यते। तो क्या है ayurveda की परिभाषा, डेफिनेशन ayurveda की क्या है? तो हित आयु, अहित आयु, सुख आयु और दुख आयु। तो ये जो आयु है इसके लिए जो हितकर है या फिर अहितकर है, फिर इस आयु का जो मान है या प्रमाण है या जो अवधि है, जो आयु हम बिताते हैं वो, उसके लक्षणों का वर्णन, ये सब कुछ आपको जिसमें मिलता है उसे ayurveda कहते हैं। तो देखिए, हितायु, अहित आयु, सुखायु, दुखायु, इन सब का, इनके सबके लिए जो हितकर या अहितकर है, ऐसी आयु के लिए जो हितकर है अहितकर है, और इस आयु का जो मान है, प्रमाण है, अवधि है और उस आयु के जो लक्षण है, इनका वर्णन आपको ayurveda में मिलता है, या इस इनका वर्णन आपको जिसमें मिलता है उसे ayurveda कहते हैं। तो इसी तरह से आप ayurveda की परिभाषा लिखेंगे। अब इसके बाद देखिए आयु क्या है, तो यहाँ पर भी एक श्लोक है, लर्न कर पाए तो बहुत ही अच्छा है। शरीरेंद्रिय सत्वात्म संयोगो धारी जीवितम नित्यगश्चानुबंधश्च पर्याये आयु उच्यते। तो पर्यायैरायुरुच्यते ये है श्लोक में, उसका संधि विग्रह जो होता है पर्याय ही आयु उच्यते। तो शरीर, इंद्रिय, सत्व और आत्मा ये जब मिल जाते हैं, इनका जब संयोग होता है, इसे ही हम आयु कहते हैं। तो शरीर, इंद्रिय, सत्व और आत्मा जब संयोग हो जाता है, मिल जाते हैं, तो उसे हम आयु कहते हैं। और इस आयु के लिए जो पर्यायवाची शब्द आए हैं वो है धारी, जीवित, नित्यग और अनुबंध। ये सब आ जाता है एमसीक्यू, एमसीक्यू के लिए, टू मार्क्स के क्वेश्चन के लिए। तो ये थोड़ा आपको लर्न करना चाहिए आयु के पर्याय क्या है और किसे हम आयु कहते हैं। इसके बाद जो कहा गया है लोकयोर उभयोर हितम, मतलब दोनों लोगों लोकों के लिए, उभय लोकों के लिए ये हितकारी है ayurveda. इहलोक और परलोक, यहाँ का लोक और परलोक दोनों के लिए ही हितकारी है और ayurveda शास्त्र जो है उसे सबसे पुण्यतम कहा गया है। तो ये हो गया आयु और दोनों लोकों के बारे में।
अब इसके बाद का पार्ट जो अध्याय में आता है वो है सामान्य विशेष सिद्धांत। तो ये सामान्य विशेष सिद्धांत भी हम लोग सब फर्स्ट ईयर में पढ़ के आए हैं। तो जो श्लोक है ये भी मोस्टली आपको लर्न ही होगा, सर्वदा सर्वभावानाम सामान्यम वृद्धि कारणम ह्रास हेतुर्विशेषश्च प्रवृत्ति उभयस्य तु। तो सामान्य और विशेष दोनों का ही दिया हुआ है यहाँ पे। सामान्य जो है उसके लिए जो श्लोक का पार्ट है वो है सर्वदा सर्वभावानाम सामान्यम वृद्धि कारणम। तो सभी भाव यानी कि द्रव्य गुण और कर्म जो है उनकी जो वृद्धि होती है वो सामान्य से होती है, यानी लाइक से लाइक बढ़ता है जो हम करते हैं कहते हैं। तो द्रव्य गुण और कर्म की वृद्धि जो होती है वो सामान्य, उसका जो कारण है वो सामान्य है। तो सामान्यम एकत्वकरम ये भी एक व्याख्या बताई जाती है, जो कि मतलब है जिसका सामान्य जो है वो एकता का या समानता का द्योतक है या कारक है। और विशेष के लिए जो श्लोक का पाठ है वो है रासहेतुर्विशेषश्च प्रवृत्ति उभयस्य तु। तो प्रवृत्तिरुभयस्य तु का संधि विग्रह जो है वो है प्रवृत्ति ही उभयस्य तु। तो यानी विशेष से ही सभी भावों का ह्रास होता है, यानी डिफरेंस जो होता है उससे ह्रास होता है और लाइक जो होता है सेम जो होता है उससे वृद्धि होती है। तो विशेष जो है वो सामान्य से विशेष है, वैशिष्ट्य है उसका, वो अलग है। विशेष इस शब्द से हमें विपरीत अर्थ का बोध होता है, यानी अपोजिट अर्थ का बोध होता है। और विशेष जो है वो भेद बुद्धि कारक है, यानी कि भेद है, इससे इस शब्द से आपको पता ही चलता है कि इसमें कुछ भेद है, ये अलग है, ये विशेष है। तो बस ये याद रखना है आपको कि सामान्य से जो है वो वृद्धि होती है और विशेष से ह्रास होता है। तो श्लोक जो है वो मैं एक्सपेक्ट करती हूँ कि लर्न होगा ही आपको, अगर नहीं है तो ये भी एक इम्पॉर्टेंट श्लोक है, इसे भी आप लर्न कर लीजिए। अब इसके बाद देखते हैं त्रिदंड क्या है। तो त्रिदंड जो है वो है सत्व, आत्मा और शरीर, यानी कि मन, आत्मा और शरीर। तो श्लोक देखिए, सत्वम आत्मा शरीरम च त्रयमेतत् त्रिदंडवत् लोकस्तिष्ठति संयोगात् तत्र सर्व प्रतिष्ठितम। तो संयोगात् तत्र यानी संयोगात् तत्र, और सत्वम आत्मा यानी सत्वम और आत्मा। तो ये संधि विग्रह करके दिया है मैंने यहाँ पे। तो जो त्रिदंड है वो है मन, आत्मा और शरीर। इसके ऊपर एमसीक्यू आ जाता है कि त्रिदंड क्या है, तो दो दिए जाएंगे आपको और तीसरा आपको भरना पड़ेगा वहाँ पे। तो मन, आत्मा और शरीर, इनका जब संयोग होता है यही जीवात्मा की स्थिति है। और ये जो त्रिदंडात्मक पुरुष है जिसमें मन, आत्मा और शरीर है, तो ऐसा पुरुष ही चेत, चेतन है और यही हमारे ayurveda का आधार भी है या अधिकरण भी है। इसी के बेसिस पे पूरा ayurveda जो है पुरुष के लिए वही बनाया हुआ है, बताया गया है। तो त्रिदंडात्मक पुरुष जो है वही हमारा ayurveda का अधिकरण है, आधार है। इसके ऊपर भी एमसीक्यू आता है कि क्या है ayurveda का अधिकरण या आधार, तो त्रिदंडात्मक पुरुष आपको ये लिखना होगा वहाँ पे। तो त्रिदंडात्मक पुरुष जो है वो चेतन है और ayurveda का अधिकरण है।
तो दोस्तों अब हम बात करते हैं द्रव्य के बारे में। एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है ये द्रव्य। तो द्रव्य किसे कहते हैं? तो देखिए श्लोक यहाँ पे लिखा हुआ है, खादिनी आत्मा मन कालो दिशश्च द्रव्य संग्रह सेंद्रियम चेतनम द्रव्यम निरिंद्रियम अचेतनम। तो खादिनी आत्मा यानी ख आदि आत्मा, तो खादिनी आत्मा मन कालो दिशश्च द्रव्य संग्रह सेंद्रियम चेतनम द्रव्यम निरिंद्रियम अचेतनम। तो जो द्रव्य है वो नौ तरह के बताए हुए हैं। इनको, इन नौ द्रव्यों को कारण द्रव्य भी कहा गया है। और जो ये नौ द्रव्य है उनमें जो है वो है सबसे पहले पंच महाभूत, जो पांच महाभूत है, आकाश, वायु, अग्नि, जल और पृथ्वी। इसके बाद जो चार है वो है आत्मा, मन, काल और दिशाएं। तो ये जो नौ है इनको कारण द्रव्य कहते हैं। और इसके फिर कारण द्रव्य और कार्य द्रव्य इस तरह से दो भाग होते हैं। फिर चेतन अचेतन इस तरह से इनका विभाजन होता है। ये सब हम अगले स्लाइड में देखेंगे। तो नौ द्रव्य जो है वो कौन कौन से हैं? पांच महाभूत है, आकाश, वायु, अग्नि, जल, पृथ्वी और आत्मा, मन, काल और दिशाएं। तो पांच और चार ये मिलके ये नौ द्रव्य है। अब द्रव्य क्या है अगर simple टर्म्स में बोले तो जैसे कि जो आप अभी लैपटॉप यूज़ कर रहे हैं या आप टैब यूज़ कर रहे हैं या ये पेन यूज़ कर रहे हैं, तो ये सभी द्रव्य है। कोई भी चीज़ जो है वो द्रव्य है। अब देखिए यहाँ पे द्रव्य द्रव्यों के जो भेदोपभेद है वो क्या है, इनके डिफरेंट टाइप्स जो बताए गए हैं ये S A Q M C Q के लिए ज़रूर पूछ लिए जाते हैं इनमें से। तो द्रव्य के जो मेन भेद है, दो दो मुख्य पार्ट जो डिवाइड किए जाते हैं वो है कारण द्रव्य और कार्य द्रव्य। तो अब कारण द्रव्य जो है हमने पहले की स्लाइड में देखा है वो नौ है, पाँच महाभूत और फिर आत्मा, मन, काल और दिशाएं, तो ये नौ हो गए। और कार्य द्रव्य जो है इनका फिर से फिर दो विभाग में विभाजन होता है, चेतन और अचेतन, या फिर सेंद्रिय और निरिंद्रिय। तो चेतन जो है वो सेंद्रिय है, अचेतन जो है वो निरिंद्रिय है, यानी इंद्रियों के साथ या इंद्रियों के रहित। तो ये दो भेद हो गए कार्य द्रव्य के। अब इसमें जो चेतन है या सेंद्रिय है उसके फिर फिर से दो पार्ट होते हैं, वो है बहिरंतश्चेतन और अंतश्चेतन। तो बहिरंतश्चेतन जो है उसके भी फिर चार पार्ट है, वो है जरायुज, अंडज, स्वेदज और उद्भिज। और अंतश्चेतन के जो चार पार्ट है वो है वनस्पति, वानस्पत्य, विरुद्ध और औषधि। और अचेतन जो है कार्यद्रव्य का दूसरा पार्ट जो था अचेतन, उसके फिर दो है प्राकृत और कृत्रिम। तो ये एक ब्रॉड एक क्लासिफिकेशन है द्रव्यों का, उसके भेदोपभेद है। ऐसे कि उसके हिसाब से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा भी द्रव्य का अलग से क्लासिफिकेशन किया जाता है, जैसे कि तीन टाइप्स, दोष प्रशमन, धातु प्रदूषण और स्वस्थवर्धक। तो ये सब कुछ हम डिटेल में अगले अगले स्लाइड्स में देखेंगे। तो ये जो ब्रॉड है क्लासिफिकेशन, ये आपको याद रखना है। द्रव्य के मेन दो टाइप्स कौन से हैं, कारण द्रव्य, कार्य द्रव्य। और फिर कारण द्रव्य कौन से हैं, नौ, वो लिखने हैं। कार्य द्रव्य जो है चेतन अचेतन, उसके मेन दो टाइप्स हैं, या सेंद्रिय निरेंद्रिय भी आप लिख सकते हो। फिर सेंद्रिय के दो टाइप है, बहिर्अंतश्चेतन और अंतश्चेतन, और उनके चार चार टाइप्स जो है वो लिखने हैं। और अचेतन का जो दो टाइप्स है, प्राकृत और कृत्रिम। तो इस तरह से ये आप एस क्यू के लिए लिखेंगे। अब इसके बाद हम देखते हैं गुण।
तो गुण क्या है, देखिए श्लोक लिखा है यहाँ पे, सार्थ गुर्वादयो बुद्धि प्रयत्नांता परादयः गुणाः प्रोक्ताः। ये आधा श्लोक है, इसके आधा, आधा आगे का जो पार्ट है वो अगले श्लोक में आता है। तो सार्था यानी कि आकाश आदि के जो गुण होते हैं अर्थ के साथ, शब्द स्पर्श रूप रस और गंध, ये जो है ये सार्था इस वर्ड का स्पष्टीकरण है। गुरुवादयो यानी गुरुवादि गुण जो है ट्वेंटी, गुरु लघु शीत उष्ण स्निग्ध रुक्ष मंद तीक्ष्ण स्थिर सर मृदु कठिन विशद पिच्छिल श्लक्ष्ण खर स्थूल सूक्ष्म सांद्र द्रव, ये आपने पढ़ा होगा पदार्थ विज्ञान में, द्रव्य गुण विज्ञान में भी पढ़ा होगा। गुरुवादी गुण जो है ये बीस है, तो ये इनको ही सामान्य गुण भी कहा जाता है। और इसके अलावा बुद्धि यानी कि ज्ञान, स्मृति, चेतना, धृति, अहंकार, ये सब जो होते हैं ये सब सभी को इनको गुण कहा गया है। तो सार्था इस वर्ड का अर्थ है आकाश आदि के गुण जो है, गुरुवादयो है जो वो है गुरुवादि गुण जो बीस है, सामान्य गुण वो है, और बुद्धि शब्द से ग्रहण होता है ज्ञान, स्मृति, चेतना, धृति, अहंकार, इन शब्दों का। तो गुण के बारे में अगर लिखने के लिए आता है तो ये आपको लिखना है। साथ ही इसके अगले पेज पे हम गुण का लक्षण जो है वो देखेंगे, तो ये भी आपको एस क्यू के लिए अगर आया तो उसको भी आपको इंक्लूड करना है। अब उसी श्लोक का आगे का पार्ट देखिए। प्रयत्नांता इस वर्ड का अर्थ है इच्छा, द्वेष, सुख, दुख आदि का जिससे बोध होता है वो प्रयत्नांता में इंक्लूड होगा। उसके बाद परादि यानी पर, अपर, युक्ति, संख्या, संयोग, विभाग, पृथकत्व, प्रमाण, परिमाण, संस्कार और अभ्यास, ये जो सामान्य गुण है, परादि गुण जो बताए गए हैं ये आपको इसमें लिखना है। परादि गुण जो है वो दस हैं, तो इसको आप याद रखने के लिए पर अपर एक साथ लिख सकते हैं, पर अपर युक्ति संख्या, इसके बाद संयोग विभाग, पृथकत्व और परिमाण, संस्कार और अभ्यास। तो इस तरह से ये दस आप याद रख सकते हैं तोड़ तोड़ के। इसके बाद जो बताया है चरक ने कितने गुण स्वीकार किए थे, उन्होंने इकतालीस, इकतालीस गुण स्वीकार किए हैं, ये एमसीक्यू आ जाता है। और वैशेषिक ने कितने किए, सत्रह किए हैं उन्होंने, ठीक है। तो चरक ने जो इकतालीस गुण किए हैं वो किस तरह उन्होंने स्वीकार किए, देखिए उन्होंने इंद्रियों के गुण जो है वो पांच माने हैं, ठीक है, जो हमारे शब्द स्पर्श रूप रस गंध, ये जो पांच इंद्रिय गुण हैं ये पांच उन्होंने माने हैं। उसके बाद जो द्रव्य गुण है, गुरुवादी गुण जो मैंने पहले के पेज पे बताए हुए हैं वो उन्होंने ट्वेंटी माने हैं, ठीक है। इसके बाद जो आत्मा के गुण हैं वो छः बताए हुए हैं और परादि गुण जो दस है वो मिला के इकतालीस गुण होते हैं। तो द्रव्य गुण जो है, गुरुवादी गुण और परादि गुण, ये बीस और दस मिला के ये ये तीस सामान्य गुण बताए हुए हैं। तो द्रव्य गुण बीस है और परादि गुण जो है वो दस है, मिला के तीस सामान्य गुण है। ये एक एमसीक्यू होता है। तो चरक ने कितने गुण स्वीकार किए हैं, इकतालीस किए हैं, फोर्टी वन, वैशेषिक ने सेवनटीन किए, सत्रह, और सामान्य गुण कितने हैं, तीस है। द्रव्य गुण कितने हैं, बीस, और परादि गुण कितने हैं, दस, इंद्रिय गुण है पाँच। तो ये सब नंबर्स आपको याद रखना बहुत ज़रूरी है, एक ना एक एमसीक्यू तो इसके ऊपर श्योर आता है।
अब हम गुण का लक्षण देखते हैं। देखिए श्लोक जो लिखा है, समवायी तो निश्चेष्टः कारणम गुणः। इसमें कोई भी एक ब्लैंक आ सकता है, समवायी ब्लैंक आ सकता है या निश्चेष्टः का आ सकता है, कारणम भी आ सकता है, या फिर समवायी तो निश्चेष्टः कारणम देके वो क्या है, गुण है या कर्म है, वो ब्लैंक आ सकता है। तो ये एमसीक्यू के लिए आता है। ये श्लोक अगर सिंगल लाइन का है, आप लर्न कर ले तो बहुत ही बेहतर है। तो गुण का लक्षण क्या है देखते हैं। जो समवायी है यानी कि जो किसी पर आश्रित रहता है या किसी के आधार पर रहता है, किसी के सपोर्ट से रहता है, उसे हम गुण कहते हैं। जो निष्क्रिय है, जो स्वयं क्रिया रहित है, खुद का उसका कुछ काम नहीं है, खुद से वो निष्क्रिय है, और जो कारण है उसे हम गुण कहते हैं। अब जैसे कि मैंने कहा, अगर सपोज़ पकड़ लीजिए कि आप मान लीजिए आपके हाथ में एक पेन है, तो वो पेन अगर ब्लू कलर का है तो वो रंग जो है उसका नीला होना ये उसका गुण है। लेकिन वो क्यों है? क्योंकि वो पेन है, इसीलिए। मतलब पेन जो द्रव्य है उसकी वजह से नीला ये गुण है उसका। अगर द्रव्य ही नहीं होगा तो उसका गुण नहीं हो सकता। तो गुण जो है वो आश्रित रहता है किसी ना किसी चीज़ के ऊपर, द्रव्य के ऊपर। तो जो समवायी है मतलब किसी के आधार पर रहता है, किसी पर आश्रित रहता है और खुद उसका कुछ कार्य क्रिया नहीं होती, खुद से वो निष्क्रिय है और वो कारण है। इसके बाद हम देखेंगे द्रव्य का लक्षण क्या है। इसके लिए भी एक श्लोक है यहाँ पे, यत्राश्रितः कर्म गुणः कारणम समवायी यत्तद् द्रव्यम। इसमें भी ब्लैंक्स आ जाते हैं, कर्म गुणः ब्लैंक आता है, द्रव्यम लास्ट में जो है वो ब्लैंक आ जाता है। तो ये एक एमसीक्यू के लिए श्लोक याद कर ले तो बेटर है। तो क्या है द्रव्य का लक्षण? द्रव्य का लक्षण है जिसमें कर्म और गुण दोनों आश्रित होते हैं। हमने पहले देखा कि गुण जो है वो किसी पे आश्रित रहता है, तो किसी पे मतलब किस पे, वो द्रव्य पे आश्रित रहता है। तो अभी द्रव्य का देखिए, जिसमें कर्म और गुण आश्रित हों, जो अपने गुण कर्म का समवायी कारण होता है, मतलब कि गुण और कर्म उस पर आश्रित होते हैं। तो समवायी कारण ये वर्ड देख के डर नहीं जाना है आपको, आप समझ लीजिए कि समवायी कारण है, इसका मतलब कर्म और गुण जो है वो दोनों ही द्रव्य पे आश्रित है, तो ये द्रव्य का लक्षण है। तो गुण के बारे में तो हमने देख लिया है कि वो किसी पे आश्रित रहता है, किसी पे यानी द्रव्य पे ही आश्रित रहता है। अब इसके बाद हम ऐसे ही कर्म के बारे में भी देखेंगे। तो इसके बाद हम देखेंगे कर्म क्या है। तो देखिए कर्म के लिए क्या श्लोक बताया हुआ है, प्रयत्नादि कर्म चेष्टितम उच्यते। तो ये भी एमसीक्यू आता है, प्रयत्नादि कर्म चेष्टितम उच्यते। इसमें भी कोई भी एक, तीनों वर्ड्स में से कोई भी एक ब्लैंक आ सकता है, इसे भी लर्न कर लेना बेटर है। तो क्या होता है कर्म? कर्म होता है प्रयत्न आदि चेष्टाओं को हम कर्म कहते हैं, यानी जो प्रयत्न आदि काम हम करते हैं उसे हम कर्म कहते हैं। इसके पांच प्रकार या पांच भेद बताए हुए हैं। तो पहला है उत्क्षेपण, फिर है अवक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण और गमन। तो ये अपोजिट पेयर्स में होते हैं। देखिए उत्क्षेपण, अवक्षेपण, आकुंचन, प्रसारण और गमन। तो ये पांच प्रकार बताए हुए हैं। और कर्म जो है वो भी द्रव्य पर ही आश्रित है। हमने द्रव्य के इसमें देखा हुआ है लक्षण में कि कर्म और द्रव्य, कर्म और गुण जो है वो दोनों ही द्रव्य पे आश्रित होते हैं। गुण का उसके पहले हमने देखा है कि किसी पे तो आश्रित रहता है।
तो किस पे आश्रित रहता है? द्रव्य पे। और कर्म भी किस पे आश्रित रहता है? द्रव्य पे। अब जैसे पेन का एग्जाम्पल हमने लिया था, तो पेन जो है वो द्रव्य है और उसका गुण है नीला और उसका कर्म क्या है? लिखना। तो लिखना और नीला ये दोनों ही चीज़ें पेन के बिना तो हो ही नहीं सकती। तो इसी से हम समझ लेते हैं कि कर्म और गुण जो दोनों हैं वो दोनों ही द्रव्य पे आश्रित होते हैं। तो ये भी ब्लैंक आ जाता है कि क्रम, कर्म और गुण किस पे आश्रित होते हैं, तो द्रव्य टिक करना है आपने। इसके बाद हम देखते हैं समवाय क्या है। तो समवाय देखिए क्या लिखा है यहाँ पे, द्रव्यों का अपने अपने गुणों से अपृथक भाव। फिर है द्रव्यों का अपने अपने गुणों से मिला जुला रहना। जहाँ द्रव्य होता है वहाँ गुण अवश्य होता है और गुण द्रव्य के बिना नहीं हो सकता है। तो यही है समवाय। समवाय यानी जो जो भी द्रव्य है उसका अपने गुण के साथ में अपृथक भाव यानी समानता जो मिला हुआ है उसके साथ में, जो वो मिलकर है, संयोग जो है द्रव्य का और गुण का, उसी को हम समवाय कहते हैं। तो जहाँ द्रव्य होता है वहाँ गुण ज़रूर होता है, उस द्रव्य का कुछ ना कुछ तो गुण होगा ना। बर्फ़ का गुण होगा ठंडा होना, गर्म चाय का गुण जो होगा वो होगा गर्म होना। तो ये जो भी द्रव्य है उसका कुछ ना कुछ तो गुण ज़रूर होता है। तो इसी से स्पष्ट ये है कि गुण जो होता है वो द्रव्य के बिना हो नहीं सकता है। तो यही हमको समवाय से समझना है कि जो भी द्रव्य है उनका अपने अपने गुणों के साथ अपृथक भाव होता है, उन्हें सेपरेट नहीं किया जा सकता। अपृथक भाव यानी वो सेपरेट नहीं किए जा सकते हैं, वो मिलजुल कर ही रहते हैं। द्रव्य और गुण जो है मिलजुल कर ही रहते हैं। तो अब समवाय देख लिया हमने, अब हम कर्म का लक्षण देखते हैं। तो यहाँ पर भी ये श्लोक है, देखिए, संयोगे च विभागे च कारणम द्रव्यमाश्रितम कर्तव्यस्य क्रिया कर्म कर्म नान्यदपेक्षते। तो ये श्लोक अगर लर्न कर सके तो अच्छा ही है, वरना देखिए क्या है इसका कर्म का लक्षण जो है नीचे लिखा हुआ है, संयोग और विभाग का कारण जो है वो कर्म है। संयोगे च विभागे च कारणम द्रव्यमाश्रितम। तो संयोग और विभाग का जो कारण है वो कर्म है, मतलब कर्म की वजह से ही संयोग भी होता है और कर्म की वजह से ही विभाग भी होता है। तो संयोग और विभाग का जो कारण है वो कर्म है। कर्म भी जो है द्रव्य में आश्रित होता है, द्रव्यमाश्रितम लिखा है यहाँ पे देखिए। तो गुण की तरह कर्म भी जो है वो द्रव्य में आश्रित होता है। अगर द्रव्य है तो ही उसका कर्म होगा, कर्म अलग से नहीं हो सकता और द्रव्य के बिना कर्म नहीं हो सकता। ये थर्ड पॉइंट जो मैंने अभी अभी कहा था। और कर्तव्य यानी कि जो हम काम करते हैं उसी क्रिया को ही हम कर्म कहते हैं। तो जो भी काम हमने, हमने खाना खाया, हमने पानी पिया, हाँ सॉरी दोस्तों फ़ोन रिंग हो गया था मेरा। आ, तो हाँ, मैं कह रही थी कि जैसे कि हमने खाना खाया, हमने पानी पिया, हमने कोई काम किया, तो ये सब कुछ ही कर्म ही है और द्रव्य के बिना कर्म नहीं हो सकता है। जैसे कि द्रव्य के बिना बिना गुण नहीं हो सकता, ऐसे ही कर्म भी नहीं हो सकता है। और जो भी हम काम करते हैं उसी क्रिया को ही हम कर्म कहते हैं। तो ये कर्म का लक्षण है। तो अब देखते हैं आयुर्वेद का प्रयोजन क्या है। तो आयुर्वेद का प्रयोजन है धातुओं की साम्य क्रिया और धातुओं को सम बनाए रखना। तो ये सब कुछ जो अभी तक हमने देखा, द्रव्य, कर्म, गुण, ये सब कुछ ही षट पदार्थ, ये वो सभी कुछ जो डिस्क्रिप्शन अभी तक आया हुआ है, इस सभी उसका प्रयोग होता है आयुर्वेद के प्रयोजन में, यानी कि धातुओं की समता बनाए रखने में। तो यही आयुर्वेद का प्रयोजन है, धातु साम्य क्रिया या फिर धातुओं को सम रखना।
तो दोस्तों अब हम बात करते हैं त्रिविध हेतु क्या है। तो हेतु का मतलब क्या है? कारण या फिर कॉजेस। तो शरीर और मन के जो रोग होते हैं, व्याधि होते हैं, उनके जो त्रिविध कारण हैं वो क्या है, वो यहाँ पे बताया हुआ है। तो देखिए क्या श्लोक है। काल बुद्धिन्द्रियार्थानां योगो मिथ्या न च अति च द्वयाश्रयाणां व्याधीनां त्रिविधो हेतु संग्रह। तो इसका क्या आ, मतलब है श्लोक का कि काल, बुद्धि और इंद्रियों के जो विषय हैं हमारे, जो शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, ये इंद्रियों के विषय है। तो काल, बुद्धि और इंद्रिय, इन इंद्रिय के विषयों का जब मिथ्या योग या अयोग या अतियोग होता है तभी व्याधि उत्पन्न होते हैं। तो अब जैसे एग्जाम्पल ले लीजिए, काल का मिथ्या योग, अयोग, अतियोग कैसे हो, हो सकता है। तो अब जैसे अगर गर्मी के दिन है, ग्रीष्म ऋतु है, तो अगर इसमें अब गर्मी के दिनों में हमें शीत चीज़ों का सेवन करना चाहिए, लेकिन अगर हम और गर्मी पैदा करने वाली ही चीज़ों का सेवन करेंगे तो ये हो जाएगा अनुचित, जो है अनुचित प्रकार का व्यवहार हो जाएगा, तो इसको हम काल का मिथ्या योग कहेंगे। अब अयोग और अतियोग क्या है? तो अब गर्मी के दिनों में हमको शीत चीज़ें सेवन करनी है, तो हम बिल्कुल भी नहीं करेंगे अगर, तो वो अयोग हो जाएगा, और बहुत ज़रूरत से ज़्यादा करेंगे तो वो अतियोग हो जाएगा। तो इस तरह से काल का मिथ्या योग, अयोग, अतियोग का एग्जाम्पल हम कह सकते हैं। तो शरीर और मन के व्याधियों के लिए जो त्रिविध हेतु हैं, तीन तरह के कारण हैं, वो है काल, बुद्धि और इंद्रियों के विषयों का मिथ्या योग, अयोग, अतियोग। और वैसे ही आरोग्यमयी रहने के लिए, हमारे शरीर का आरोग्य टिकने के लिए भी जो है वो इन्हीं तीन ही चीज़ों का लेकिन सम्यक योग होना चाहिए। तो काल, बुद्धि और इंद्रियार्थ का ही संयोग जब होता है तब आरोग्य रहता है, और मिथ्या योग, अयोग या अतियोग जब हो जाता है तब व्याधि निर्माण हो जाते हैं। अब देखिए द्वयाश्रयाणाम का आ, क्या मतलब है यहाँ पे, तो शरीर और मन, तो ये जो रोग और आरोग्य हमारे दोनों भी जो स्थिति है, रोगी होना या आरोग्य रहना, ये दोनों के ही आश्रय है शरीर और मन। यानी कि शरीर और मन की ही व्याधियाँ किसकी होंगी, शरीर की होंगी और मन की होगी। तो रोग और आरोग्य ये दोनों ही शरीर और मन का दोनों का ही होगा। रोग होगा तो वो भी शरीर और मन का होगा, आरोग्य होगा तो वो भी शरीर और मन का ही होगा। तो ये दो आश्रय हैं, द्वयाश्रयाणाम इस वर्ड का जो मतलब है वो ये है। अब हम देख लेते हैं आत्मा क्या है। तो आत्मा का परिचय क्या है? आत्मा निर्विकार है, निर्विकार यानी निरोगी है या फिर तटस्थ है। इसके दो मीनिंग हो सकते हैं, या तो वो निरोग है या फिर तटस्थ है। किस कॉन्टेक्स्ट में यूज़ किया है वो थोड़ा देखना होता है। तो निर्विकार है, पर है, मन पंचमहाभूतों के गुण और इंद्रियों से युक्त है। आत्मा जो होती है वो मन पंचमहाभूतों के जो गुण हैं और जो इंद्रिय हैं उनसे युक्त होती है। चेतनता में कारण होती है, मतलब आत्मा की वजह से ही जो है चेतन होती है द्रव्य।
आत्मा नित्य है, दृष्टा है यानी कि साक्षी है, जो हो रहा है उन घटनाओं की साक्षी है और सभी क्रियाओं को देखता है, इस प्रकार बताया गया है ग्रंथों में। तो आत्मा के जो दो प्रकार है वो क्या है, परात्मा और जीवात्मा। तो आत्मा का परिचय अगर आप पूछते हैं आपसे, आत्मा लिखने के लिए आ जाता है, कई बार टू मार्क्स के लिए आता है। तो आत्मा निर्विकार है, निर्विकार का मतलब निरोग और तटस्थ है। आत्मा पर है, मन पंचमहाभूतों के गुण और इंद्रियों से युक्त है। आत्मा की वजह से ही चेतनता है। फिर आत्मा नित्य है, दृष्टा है, साक्षी है और सभी क्रियाओं को देखने वाली है। और आत्मा के जो दो प्रकार है वो है परात्मा और जीवात्मा। तो इतना आपको लिखना है अगर आत्मा आपको लिखने के लिए आता है टू मार्क्स के लिए। तो टू मार्क्स के क्वेश्चन के लिए आत्मा अगर आता है लिखने के लिए तो उसमें आप अगर आत्मा के पर्याय इंक्लूड कर सकते हैं तो बहुत ही अच्छी बात है। बारह पर्याय हैं आत्मा के, वो भी अगर इंक्लूड कर दें तो अच्छा ही होगा। नहीं भी तो अगर फोर मार्क्स के लिए आता है तो ये आपको लिखना ही है। तो आत्मा के परिचय के साथ आपको आत्मा के पर्याय भी फोर मार्क्स के लिए लिखने हैं। फाइव मार्क्स के लिए भी आता है तो भी लिखने हैं। तो आत्मा के पर्याय क्या है, बारह पर्याय हैं, हम देख लेते हैं। ये एमसीक्यू आ जाता है कितने पर्याय हैं आत्मा के। तो बारह जो पर्याय है वो है ब्रह्म, इंद्र, वायु, अग्नि, मन, धृति, धर्म, कीर्ति, यश, श्री, शरीर और शरीरी। तो इसको याद रखने के लिए देखिए आप, ब्रह्म, इंद्र, वायु और अग्नि तीनों देवताओं के ना, चारों देवताओं के नाम है, तो इनको आप याद रख सकते हैं, ब्रह्म, इंद्र, वायु और अग्नि। उसके बाद मन, धृति, ये दोनों एक साथ याद रख लीजिए, धर्म और कीर्ति ये एक साथ याद रख लीजिए, यश, श्री ये एक नाम की तरह आप याद रख सकते हैं, और शरीर और शरीरी। तो इस तरह से ये आत्मा के बारह पर्याय आप याद कर सकते हैं। तो फिर से मैं एक बार कह देती हूँ, आत्मा का क्वेश्चन आ जाता है कई बार टू मार्क्स के लिए, फोर मार्क्स के लिए, फाइव मार्क्स के लिए। तो टू मार्क्स के लिए आत्मा का जो परिचय हमने इसके पहले के पेज पे देखा है वो आप लिख दीजिए। अगर ये बारह पर्याय आपको याद है ये भी लिख देंगे तो बहुत ही अच्छी बात है। अगर चार मार्क्स के लिए आता है, पाँच मार्क्स के लिए आता है तो यहाँ तक आपको लिखना ही है। अब इसके बाद हम देख लेते हैं दोष प्रकार क्या है, दोष भेद क्या है। तो ये भी क्वेश्चन कई बार आ जाता है कि दोष के प्रकार क्या है। मेन इंपॉर्टेंट टू टाइप्स हैं, शारीरिक और मानसिक। अब जैसे हमने पहले के इसमें देखा है कि रोगों का जो आश्रय है वो क्या है, द्वयाश्रयाणाम, दो आश्रय हैं, शरीर है और मन है। तो इसका मतलब क्या है, रोग शारीरिक होंगे या मानसिक होंगे। अब शारीरिक होंगे मानसिक होंगे तो इसका मतलब शरीर में भी दोष होंगे, मन में भी दोष होंगे। तो शरीर के जो दोष है, शारीरिक दोष जो है वो है वात, पित्त और कफ, और मन के जो है मानस दोष जो है वो है रज और तम। तो ये जो है ये क्वेश्चन भी आ जाता है कि दोष प्रकार क्या है, दोष भेद क्या है, आपको लिखना होता है। टू मार्क्स के लिए आता है तो इतना लिख के आप छोड़ दीजिए, और डिटेल में हम इसके बारे में आगे के स्लाइड्स में देखेंगे। अब व्याधियाँ शारीरिक और मानसिक अलग हैं, दोष भी शारीरिक और मानसिक अलग है, तो इनका चिकित्सा सूत्र भी अलग होगा। तो देखिए जो शारीरिक रोगों का चिकित्सा सूत्र है वो क्या है, इसमें दो तरह की चिकित्सा हम करते हैं, दैव व्यपाश्रय और युक्ति व्यपाश्रय। और मानसिक रोग जो है उनकी चिकित्सा होती है सत्वावजय से। तो अब ये सब क्या है ये हम धीरे धीरे देखेंगे इसी में। तो शारीरिक रोगों में जो चिकित्सा सूत्र में पहला पॉइंट है वो है दैव, दैव व्यपाश्रय। तो इसमें क्या होता है, जो आ, मतलब व्याधि आती है वो पूर्व कर्मज व्याधि का क्षेत्र है ये, मतलब पूर्व कर्म के वजह से जो व्याधियाँ उत्पन्न होती है कहा गया है, जैसे कुष्ठ हो गया, तो इस तरह की व्याधियाँ जो है ये इसमें इनके लिए ये चिकित्सा सूत्र अपनाया जाता है। तो इसमें ग्रंथों में लिखा है कि प्राकृतिक देवों की जो है प्रार्थना करनी है, वरुण, इंद्र, सूर्य, ये सब जो देव हैं इनकी प्रार्थना ये चिकित्सा का एक भाग है। फिर सूर्य रश्मि, जल, वायु, इन सब का उपयोग किया जाता है इसमें। सूर्य की किरणें हैं ये ट्रीटमेंट के लिए यूज़ की जाती हैं, जल है, वायु है, तो एक तरह से हम आज के प्रणाली में हम कह सकते हैं कि नेचुरोपैथी का इस्तेमाल होता है इसमें। फिर बलि मंगल आदि जो सब होम हवन वगैरह सब किए जाते हैं, बलि दिया जाता था, मंगल कर्म कर किए जाते थे, पूजा अर्चना कुछ बताई जाती है कि आपको अगर ये व्याधि हो गया आप इस तरह की पूजा कर लो, तो इस तरह का सब होता था पहले। आजकल भी कुछ जगहों पे ये देखा जाता है, पूजा अर्चना करना, अगर कुछ आपको पर्टिकुलर बीमारी हो गई तो उसके लिए इस भगवान की पूजा करो, उसको उस तरह की अर्चना करो, ये सब बताया जाता है। फिर भी काफ़ी कम है पर देखा गया है तो बलि मंगल ये सब उसमें आता है। और ऋग्वेद काल जो था, हमारे चारों वेदों में से जो ऋग्वेद का काल था, उस काल में इसकी बहुत ज़्यादा अधिकता थी। दैव व्यपाश्रय चिकित्सा की अधिकता ऋग्वेद काल में बहुत ज़्यादा थी। तो ये एक एमसीक्यू आ जाता है कि किस काल में इसका प्राधान्य था दैव व्यपाश्रय चिकित्सा का, तो ऋग्वेद काल में था। और पूर्वकर्मज जो भी व्याधि है इसका ये क्षेत्र है। तो ये दोनों चीज़ें आ जाती है एमसीक्यू के लिए, इनको आप थोड़ा ध्यान में रखिए। अब इसके बाद युक्ति व्यपाश्रय चिकित्सा क्या है वो देख लेते हैं। तो युक्ति का मतलब है योजना करना। तो दोष आदि के अनुसार जो भी हम औषधियाँ होती हैं उनका जो हम योग करते हैं या योजना बनाते हैं किस तरह से देना है या हितकारक प्रयोग करते हैं, तो ये सब आता है युक्ति व्यपाश्रय चिकित्सा में। अब ayurveda के जो सभी जो संहिताएं हैं, ग्रंथ हैं, इसमें युक्ति व्यपाश्रय चिकित्सा का ही इम्पोर्टेंस है, प्रधानता है। दैव व्यपाश्रय चिकित्सा भी कुछ रोगों में बताई गई है, लेकिन युक्ति व्यपाश्रय चिकित्सा की ही प्रधानता है, इसलिए ayurveda है। और इनमें अहितकर आहार, हितकर आहार, विहार और जो भी औषध द्रव्य है उनको किस तरह से देना है, खाने के साथ देना है, पहले देना है, बाद में देना है, या किस तरह उनको प्रयोग में लाना है, किस स्वरूप में प्रयोग में लाना है, ये सबकी योजना का इसका वर्णन इसमें आता है इन ग्रंथों में। और ये युक्ति व्यपाश्रय चिकित्सा का एक पार्ट है। और चिकित्सा संबंध से जो भी जितनी भी पद्धतियां हैं चिकित्सा से रिलेटेड वो सारी युक्ति व्यपाश्रय चिकित्सा में समाविष्ट हो जाती हैं। अब इसके बाद हम देखेंगे सत्वावजय चिकित्सा क्या है। तो मानस रोगों के लिए सत्वावजय चिकित्सा की जाती है। इसमें आध्यात्मिक ज्ञान, शास्त्र विज्ञान, धीरता, स्मरण शक्ति, समाधि, ये सब टेक्निक्स यूज़ करके इन सब प्रोसीजर्स के द्वारा जो है सत्वावजय चिकित्सा की जाती है।
मानसिक विकार जो है काफ़ी बड़ा क्षेत्र है, कई तरह के रोग होते हैं इसमें और इसमें इसलिए टेक्निक्स भी हर रोग की अलग अलग हिसाब से उस हिसाब से यूज़ करनी पड़ती है। जैसे अभी अगर भूल जाता है कोई अगर, तो उसे स्मरण शक्ति की टेक्निक हमें यूज़ करनी पड़ेगी। अगर किसी के मन में बहुत उद्वेग है, बहुत ज़्यादा अशांत मन है, तो समाधि की प्रैक्टिस करानी पड़ेगी। तो अलग अलग मानसिक रोगों के लिए इनमें से अलग अलग जो है चिकित्साएँ करनी पड़ती हैं। अब आज के दौर पे जो मॉडर्न साइंस के हिसाब से साइकोथेरेपी जो होता है वो हम सत्वावजय के साथ इसको कंपेयर कर सकते हैं। तो ये तीनों दैव व्यपाश्रय, युक्ति व्यपाश्रय और सत्वावजय, ये यूजुअली हर बार आ जाता है exam में, फाइव मार्क्स के लिए, एस ए क्यू के लिए, कई बार एल ए क्यू के लिए भी आ जाता है। तो काफ़ी स्कोरिंग टॉपिक है, easy टॉपिक है, बहुत ज़्यादा डिफ़िकल्ट नहीं है तीनों के में क्या अंतर है ये जानना, और simple टर्म्स में आप तीनों इसको एक्सप्लेन करके ये मार्क्स आपके कहीं नहीं गए। तो थोड़ा सा इसके ऊपर ध्यान दीजिए, ये यूजुअली आता है, ये क्वेश्चन हर exam में आता है। अब इसके बाद हम बात कर लेते हैं दोषों के लक्षण और उनके चिकित्सा सूत्र के बारे में। तो ये भी एस ए क्यू के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो मैंने यहाँ पर एक टेबल रूप में दिया हुआ है, आपको याद करने के लिए आसानी हो जाएगी इससे। तो तीनों दोषों का मैंने अलग अलग दिया हुआ है। नेक्स्ट पेज पे हम देखेंगे पित्त और कफ का भी। इस पेज पे हम वात के बारे में बात कर लेते हैं। तो दोष जो है वात दोष है, तो रुक्ष शीतो लघु सूक्ष्म चलो अथ विशदः खर। तो ये जो है ये गुण है वात के, रुक्ष शीत लघु सूक्ष्म चल अथ विशद खर। तो ये जो गुण हैं इनके गुण मतलब ये लक्षण हैं और इनके विपरीत जो गुण होंगे उनसे हमें चिकित्सा करनी होगी। अब नेचुरली अगर रुक्ष गुण की वजह से अगर कोई बीमारी हुई है तो उसमें हमें स्निग्ध उपचार ही करने पड़ेंगे, अगर हम रुक्ष ही करेंगे तो वो तो बढ़ जाएगा। तो इसी तरह से ये जो लक्षण होते हैं इनके विपरीत जो होती है, अपोजिट जो होती है वो चिकित्सा होती है। तो रुक्ष शीत लघु सूक्ष्म चल विशद खर, ये सात जो है वात के लक्षण हैं। तो इसके लिए चिकित्सा जो होगी वो स्निग्ध उष्ण गुरु स्थूल मृदु या फिर स्थिर और पिच्छिल और श्लक्षण। तो ये सामान्य चिकित्सा सूत्र है वात दोष के लक्षणों के लिए कि इस तरह से चिकित्सा आपको करनी होगी। तो ये एस ए क्यूज़ के लिए ये तीनों पॉइंट आ जाते हैं। कभी-कभी टू मार्क्स के लिए सिर्फ लिखने के लिए सिंगल एक दोष का भी आ सकता है। अब पित्त के बारे में बात करें तो सस्नेहम उष्णम तीक्ष्णम च द्रव्यम्लम सरम कटु। तो सस्नेह यानी स्नेह के साथ होता है थोड़ा सा, फिर उष्ण होता है, तीक्ष्ण है, द्रव है, अम्ल है, सर है और कटु है। अब इसके अपोजिट होगा पूर्ण स्निग्ध, सस्नेह यानी थोड़ा स्निग्ध है, इसके अपोजिट होगा पूर्ण स्निग्ध, शीत मृदु सांद्र कषाय तिक्त और मधुर। तो पित्त के जो लक्षण है सस्नेह उष्ण तीक्ष्ण द्रव अम्ल सर कटु, और इसकी चिकित्सा सूत्र है पूर्ण स्निग्ध शीत मृदु सांद्र कषाय तिक्त और मधुर। अब कफ का है गुरु शीत मृदु स्निग्ध मधुर स्थिर पिच्छिलः। तो गुरु शीत मृदु स्निग्ध मधुर स्थिर और पिच्छिल ये इसके लक्षण हैं और इसका चिकित्सा सूत्र है लघु उष्ण तीक्ष्ण रुक्ष कटु चल और विशद। तो अपोजिट्स ही हैं, आपको अगर गुण याद होंगे सारे तो उनके अपोजिट गुण भी आपको याद होंगे। तो अगर आ, मतलब किसी एक सिंगल दोष का आता है तो उसके गुण अगर आप पहले लिख दें तो उसी के अपोजिट गुण आप चिकित्सा सूत्र में लिख सकते हैं कि इस तरह से इस दोष की हमें चिकित्सा करनी होगी। तो ये एस क्यू के लिए ये भी काफ़ी स्कोरिंग ये है, थोड़ा आप अच्छे से याद कर लेंगे इसको तो ये मार्क्स भी आपके हाथ में है। तो दोस्तों इसके बाद हम बात कर लेते हैं सामान्य चिकित्सा सूत्र के बारे में और इसी के साथ हम ये वीडियो ख़त्म करेंगे। तो व्याधि किस तरह के होते हैं, दो तरह के होते हैं, साध्य और असाध्य। तो जो साध्य व्याधि होते हैं वो कौन से होते हैं, जो कि दो देश, काल, मात्रा यानी कि अवस्था, बल, अग्नि और शरीर, जो रोगी का शरीर है उसकी अवस्था क्या है, उसका बल क्या है, उसकी अग्नि कैसी है, इसके अनुसार उसके ऊपर जो औषध का हम युक्तिपूर्वक प्रयोग अगर करें तो उससे जो रोग नष्ट हो जाता है उसे असाध्य रोग कहा जाता है। और असाध्य रोग जो हैं उनकी चिकित्सा का वर्णन ही नहीं किया गया है, क्योंकि वो तो असाध्य हैं, वो ठीक नहीं हो सकते हैं, तो इसलिए इनकी चिकित्सा का उपदेश नहीं मिलता है ग्रंथों में। तो ये सामान्य चिकित्सा सूत्र है साध्य और असाध्य व्याधियों का, जिनको हम नष्ट कर सकते हैं युक्तिपूर्वक औषध प्रयोग करके, रोगी के हिसाब से औषध प्रयोग करके, उन्हें हम साध्य व्याधि कहते हैं। और जो नहीं नष्ट हो सकते हैं उनको असाध्य कहा जाता है और उनका चिकित्सा का कोई वर्णन नहीं है। तो इसके साथ अब हम ये वीडियो ख़त्म करेंगे। तो दोस्तों इस वीडियो में हमने Charak Sutrasthan का पहला अध्याय जो है दीर्घजीवितीय अध्याय, जो कि औषध चतुष्क चतुष्क या भेषज चतुष्क का जो पहला अध्याय है उसका आधा पार्ट कह लीजिए हमने वो इस वीडियो में कवर किया है। तो इसके आगे के वीडियो में हम रस जो है रस भेद है, रस का लक्षण क्या है, ये सब रस का परिचय है, फिर द्रव्यों का वर्गीकरण है और भी काफ़ी कुछ बचा हुआ है, तो वो हम अगले वीडियो में कवर करेंगे। तो काफ़ी बड़ा चैप्टर है, कई बार काफ़ी कंफ्यूजिंग हो जाता है, बोरिंग भी हो जाता है बहुत बार। और वैसे ही हम ये सब पदार्थ विज्ञान और ये सब पढ़कर आए हुए हैं, उसमें हमने वैशेषिक दर्शन के हिसाब से पढ़ा हुआ होता है और यहाँ पर चरक के हिसाब से हमें अलग चीज़ें याद रखनी पड़ती है, तो इसी हिसाब से काफ़ी कंफ्यूजिंग हो जाता है। तो मैंने कोशिश की है कि मैं इसको simple टर्म्स में मैं इस चैप्टर को तोड़ तोड़ कर आपके सामने रख सकूँ। और ये कुछ मेरे हैंड रिटन notes थे तो उनको ही मैंने इस वीडियो के लिए यूज़ किया है। आ, मैं उम्मीद करती हूँ कि ये notes और ये लेक्चर आपको कुछ आ, काम में आ रहा होगा। अगर आपको ये पसंद आता है तो प्लीज़ इस चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना मत भूलिए। और आई एम वेरी सॉरी कि वेबसाइट पे notes अपलोड नहीं हो पा रहे हैं, एक्चुअली मुझे कुछ प्रॉब्लम हो रही है वेबसाइट में। तो अगर आपको ये notes डाउनलोडेबल और प्रिंटेबल फॉर्मेट में चाहिए तो प्लीज़ मुझे ईमेल पे आप कांटेक्ट कीजिए। मैंने कुछ समय के लिए ये notes वेबसाइट पे फ्री कर रखे थे, तो जो अभी भी हैं वहाँ पर उनको तो आप कर ही सकते हैं, पर जो अपलोड नहीं हो पा रहे हैं तो वो अगर आपको चाहिए तो आप प्लीज़ मुझे पर्सनली ईमेल कीजिए। इसके साथ ही अगर आपको कस्टमाइज notes चाहिए किसी पर्टिकुलर टॉपिक पे या किसी सब्जेक्ट पे syllabus के हिसाब से, जो सी सी I am का syllabus है उसके हिसाब से, तो उसके लिए भी आप मुझे अप्रोच कर सकते हैं सेम ईमेल आईडी पे, और मैं कोशिश करूँगी कि मैं कस्टमाइज notes आपके लिए बना सकूँ।
तो मैं जल्दी ही मिलूँगी आपसे अगले वीडियो में Charak Sutrasthan Dirghajivitiya Adhyay के पार्ट टू के साथ, बचे हुए पार्ट के साथ। तो तब तक के लिए bye bye and take care.